आज के इस वीडियो का टाइटल है कि how to score above 150 in MHT CET in last few days. देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाला हूँ, ये स्ट्रैटेजी कोई ऐसी वैसी स्ट्रैटेजी नहीं है। ये strategy single digit rank holders COEPians ने प्रिपेयर की हुई स्ट्रैटेजी है।
फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो फ्रेंड्स हमने हमारे चैनल पे ऑलरेडी MHT-CET 2021 के Preparation के बहुत सारे वीडियो अपलोड किए। तो फ्रेंड्स एक बार आप हमारे चैनल को विजिट करके प्लेलिस्ट में से MHT-CET 2021 ओपन करके ये सारे वीडियो आप रेफर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स हमने ऑलरेडी कई सारे इंजीनियरिंग कॉलेज के रिव्यू भी अपलोड किए, उसकी भी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Collegeguru में। कैसे हो आप सब? I hope सब सेफ होंगे और अच्छी पढ़ाई कर रहे होंगे। और अगर आपकी पढ़ाई अभी तक अच्छी नहीं हुई है और आप एंड के कुछ दिनों में अच्छी पढ़ाई करके MHT CET में अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। आज के इस वीडियो का टाइटल है कि how to score above 150 in MHT CET in last few days. देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाला हूँ, ये स्ट्रैटेजी कोई ऐसी वैसी स्ट्रैटेजी नहीं है। ये strategy single digit rank holders COEPians ने प्रिपेयर की हुई स्ट्रैटेजी है। और इस स्ट्रैटेजी को प्रिपेयर करने वाले की रैंक थी rank 2, rank 4, rank 7, rank 9 और बहुत सारे COEPians के एक्सपीरियंस के अनुसार हमने ये स्ट्रैटेजी बनाई है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आपको MHT CET में अबव 150 स्कोर करना क्यों इंपॉर्टेंट है। तो आपको मैं एक फैक्ट बता देता हूं कि अगर आप देखेंगे in the year 2019 average package at COEP was 7.5 lakh और उसी year in the year 2020 average package in PCCOE was 4 lakh. तो आप देख सकते हो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो लगभग डबल है, यानी कि ये कुछ CET के 20 या 30 मार्क्स से आप अपना पैकेज डबल कर सकते हो। और अगर आपने इन लास्ट के 45 टू 50 डेज में अगर आपने अच्छी पढ़ाई की तो आप 4 साल निश्चिंत होकर अच्छी पढ़ाई करके अच्छा पैकेज हासिल कर सकते हो। तो इन 45 टू 50 डेज में थोड़ा सा टेंशन लेके आप अगले 4 साल रिलैक्स हो सकते हो। तो देखते हैं कि इस स्ट्रैटेजी में क्या-क्या डिस्कस किया गया है।
तो फ्रेंड्स आपके MHT-CET score या आपके डायरेक्ट सेकंड ईयर के स्कोर या आपके जेईई मेन के स्कोर के ऊपर आपको महाराष्ट्र में कौन-कौन सा इंजीनियरिंग कॉलेज मिल सकता है, इसकी टोटल लिस्ट आप आपके मार्क या परसेंटेज के बेसिस पर मंगा सकते हैं फ्रेंड्स। एक्सपर्ट से डिजाइन की गई टॉप 50 प्लस कॉलेज की लिस्ट मिल जाएगी। उसी लिस्ट को आप आपके इंटरेस्ट से थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं और कैप राउंड में यूज कर सकते हैं और कंपटीशन को बीट कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर कांटेक्ट करना होगा। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जरूर इस चीज़ का फ़ायदा उठाए और कंपटीशन को बीट करें।
तो सबसे पहला स्टेप जो है वो है chapter wise previous year question. आपको पता है दोस्तों कि MHT-CET में बहुत सारे क्वेश्चंस लगभग सेम टू सेम रिपीट होते हैं विद सेम डेटा और विद सिमिलर कॉन्सेप्ट। तो आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होने चाहिए और आपको उनको सॉल्व करना होगा अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप देखेंगे तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप 2016 से लेकर 2020 तक सारे chapter wise previous year questions को कलेक्ट करिए और उनको चैप्टर की पढ़ाई होने के बाद आप उनको अटेम्प्ट करिए, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो और आपको एक आइडिया भी आ जाए कि आपकी चैप्टर की पढ़ाई कैसी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है कि ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आपको मिलेंगे कहाँ से। तो मैं आपको बता दूं कि 2016 से लेकर 2018 तक जब MHT-CET offline pen and paper mode में हुई थी, उसके सारे क्वेश्चन पेपर गूगल पे आसानी से आपको मिल जाएंगे। और आपको अगर 2019 और 2020 के previous year questions session wise चाहिए होंगे तो नीचे मैंने व्हाट्सएप की लिंक दे दी है, आप उस ग्रुप को ज्वाइन करके उसमें आप क्वेश्चन पेपर्स के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो और आपको 2019 और 2020 के सेशन वाइज क्वेश्चन पेपर्स आसानी से मिल जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कि इन लास्ट दिनों में MHT-CET की Preparation कैसे की जाए। तो स्टेप 2 जो है वो है महाराष्ट्र बोर्ड टेक्स्ट बुक। आपको मैंने बहुत बार कहा है कि MHT-CET completely बेस्ड है महाराष्ट्र बोर्ड टेक्स्ट बुक्स के ऊपर, तो आपको महाराष्ट्र बोर्ड्स के टेक्स्ट बुक थरो होना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप उससे थरो हो, आपको सारी थ्योरी और कंसेप्ट क्लियर है, तो आप आसानी से MHT-CET में अच्छा स्कोर कर सकते हो। जी हाँ, वही पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा है कि रीड एंड सॉल्व थरोली। आपको टेक्स्ट बुक उठानी है, चाहे वो फिजिक्स की हो, केमिस्ट्री की हो या फिर मैथ्स की हो, आपको उसकी theory text book Maharashtra board की टेक्स्ट बुक से पढ़नी है और उसके जो अनसॉल्व और सॉल्व प्रॉब्लम्स है आप उनको सॉल्व करिए और ट्राई करिए कि उनमें कॉन्सेप्ट कौन सा एक्सप्लेन किया गया है। उसी कंसेप्ट के हिसाब से आपको सिमिलर टाइप के क्वेश्चन MHT-CET में पूछे जाते हैं। अगला पॉइंट वही है कि 90% questions are based on text book concept. जी हाँ दोस्तों, खास करके जो भी आपके सॉल्व क्वेश्चंस होते हैं फिजिक्स में, उनका जो कंसेप्ट होता है सिमिलर कंसेप्ट के क्वेश्चंस आपको MHT CET में पूछे जाते हैं। तो आपका फर्स्ट टास्क जो होने वाला है वो है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कलेक्ट करो। सेकेंड टास्क जो होने वाला है कि आप जो भी आपके बोर्ड्स में आपको जो भी चैप्टर प्रिपेयर करना है उसकी थ्योरी आप टेक्स्ट बुक से पढ़ लो, उससे रिलेटेड सॉल्व अनसॉल्व क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो और उस थ्योरी और कंसेप्ट जो भी क्वेश्चंस में पूछे थे उसको आप ट्राई करो समझने का। अब बात करते हैं दोस्तों स्टेप थ्री के बारे में। स्टेप थ्री है ये है कि एनालाइज चैप्टर वाइज वेटेज। जी हाँ दोस्तों, अभी आपका मेन गोल जो है वो है कि आपको अच्छा स्कोर करना है। तो मेनली फोकस ये है कि आप ज्यादा से ज्यादा मार्क्स कैसे हासिल कर सकते हो। तो आपको जो भी आपके MHT CET के रिलेटेड जो भी आपके चैप्टर वाइज वेटेज है आपको उसको देखना पड़ेगा। उससे रिलेटेड हमने इससे पहले एक वीडियो डाला था, उसकी लिंक आपको आई बटन में दिख रही होगी, आप वो वीडियो रेफर कर सकते हो चैप्टर वाइज वेटेज के लिए। तो चैप्टर वाइज वेटेज आपको देखना है और उसके अनुसार जिस चैप्टर को ज्यादा वेटेज होगा उनकी पढ़ाई आप जल्दी से जल्दी स्टार्ट करिए और ट्राई करिए उस चैप्टर पे आप ज्यादा प्रैक्टिस कर सको, ज्यादा कंसेप्ट क्लियर कर सको और ट्राई करिए कि previous year question simultaneously solve करने का। अगर आप ये फॉलो करते हो तो आप चैप्टर वाइज वेटेज के अनुसार अच्छे मार्क्स हासिल कर सकते हो। आगे बढ़ते दोस्तों आज के इस वीडियो के इंपॉर्टेंट पार्ट की तरफ, जो कि है MHT CET preparation का कंप्लीट प्लान। ये जो प्लान है ये मैंने खुद ने अप्लाई किया था मेरे लास्ट के एंड के दिनों में, जिसकी वजह से मुझे अच्छा स्कोर मिला और वही मैं आज शेड्यूल आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो है स्टेप फोर, जो कि है कंप्लीट प्लान। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आपको अगर अगले 50 टू 55 डेज में अच्छे प्रिपरेशन करनी है तो इट्स नॉट कंपलसरी कि आप सुबह जल्दी पांच बजे उठ जाओ और सीधे पढ़ाई करने लग जाओ। नो, आपके पास अच्छा खासा टाइम है, आप अच्छी खासी पढ़ाई कर सकते हो। तो मेरे टाइम मैं सुबह सात बजे उठता था और सात बजे उठने के बाद मैं सीधा पढ़ाई के लिए नहीं बैठता था। मैं फर्स्ट काम करता था कि मैं रेडी होता था, ब्रेकफास्ट करता था और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर लेता था। ये क्यों? क्योंकि हमारी जो बॉडी होती है वो सुबह उठने के बाद लगभग डेढ़ घंटे के लिए सबकॉन्शियस माइंड आपका सोया होता है और वो एक्टिव नहीं रहता है। तो आपको इस ब्रेन को एक्टिव करने के लिए कुछ चीजें आपको करनी पड़ेगी ताकि आपका ब्रेन अच्छे से एक्टिव हो सके और आप अच्छी पढ़ाई कर सकते हो। तो सीधे आपको पढ़ाई के लिए नहीं जाना है, आप प्रेफर करिए कि आप रेडी हो जाओ, आप एक्सरसाइज कर लो थोड़ी बहुत और फिर ब्रेकफास्ट कर लो। ये सब चीजें करने के बाद आपको फर्स्ट काम जो करना है वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए थे उनको सॉल्व करना है। मैंने वही लिखा है यहाँ पे कि 7:45 से 8:30 तक आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो। आपको याद रखना है कि दोस्तों कि आप जब भी सुबह जल्दी उठते हो तो फर्स्ट कभी भी थियोरेटिकल सब्जेक्ट या फिर थ्योरी पढ़ना नहीं है, क्योंकि आपका ब्रेन अभी भी सबकॉन्शियस माइंड में सोया हुआ है और आपको अगर इस ब्रेन को एक्टिव करना है तो आपको कुछ चैलेंजेस उठाने पड़ेंगे और उस चैलेंज को कंप्लीट करना पड़ेगा। तो आप जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो आपके ब्रेन के ऊपर एक स्ट्रेस आता है जिससे ब्रेन और एक्टिव हो जाता है और वो अपने मोड में चला जाता है ताकि आप अच्छे से पढ़ सको। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप सुबह जल्दी उठ जाते हो सात साढ़े सात बजे तो फर्स्ट टास्क आपका ये है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो। अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है मैं आपको बोलूंगा कि आप फिजिक्स या फिर मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने का ट्राई करो, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी चैलेंजिंग और काफी इंटरेस्टिंग होते हैं और आपका ब्रेन काफी हद तक एक्टिव हो जाता है। ये सब होने के बाद, आप उठने के बाद लगभग डेढ़ घंटे के बाद फिर आप एक ब्रेक लेके एक थियोरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए मैंने कहा है कि 8:30 टू 8:35 आप एक ब्रेक लीजिए। और इस ब्रेक में आपको करना क्या है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको ये सोचना है कि आपकी सीईटी एग्जाम कितनी नजदीक आ रही है, सीईटी का पोर्शन कितना बचा है, ताकि आपको सिचुएशन की एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग आ जाए और आप अच्छे से पढ़ पाओ। तो उसके बाद आपको कोई भी थ्योरेटिकल सब्जेक्ट, मैं प्रेफर करता था कि मैं केमिस्ट्री पढ़ूं, आप फिजिक्स भी पढ़ सकते हो। 8:35 टू 10:45 आप केमिस्ट्री पढ़ सकते हो। केमिस्ट्री में आप सब्जेक्ट जो है उनके चैप्टर होते हैं, चैप्टर में आपको बोर्ड की टेक्स्ट बुक को फॉलो करने हैं और टेक्स्ट बुक पढ़ना है। टेक्स्ट बुक को आपको कंप्लीटली कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ना है, आपको फोकस देना है, आपको टॉपिक्स को समझ लेना है। और जब भी आप चैप्टर या फिर कोई भी टॉपिक पढ़ते हो तो आपको उसको ब्रेक करना है छोटे-छोटे पार्ट में। अगर आप, अगर आप केमिस्ट्री की बात करोगे तो एक चैप्टर होता है अप्रॉक्स 30 टू 35 पेजेस, तो इट्स नॉट पॉसिबल कि आप वन शॉट में पूरे 30 टू 35 पेजेस पढ़ लो। तो आपको टॉपिक्स में ब्रेक करना है और उन टॉपिक्स को एक बार पढ़ना है, समझ लेना है और उस टॉपिक के रिलेटेड फिर आपको जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए थे उनको सॉल्व करने का ट्राई करना है। नेक्स्ट आपका केमिस्ट्री सब्जेक्ट होने के बाद मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप 10:50 से 12 पीएम फिजिक्स को उठाए, क्योंकि आपने 8:35 टू 10:45 केमिस्ट्री पढ़ ली, लेकिन आपने सिर्फ थ्योरी पढ़ी होगी, क्योंकि केमिस्ट्री एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है।
लेकिन अगर आप फिजिक्स को देखेंगे तो फिजिक्स में थ्योरी के साथ एमसीक्यूज या फिर वर्ड प्रॉब्लम्स आते हैं, वो और इंटरेस्टिंग होते हैं और आपकी लेवल थ्योरी से थोड़ी और एप्लीकेशंस के ऊपर बढ़ जाती है। तो आपको केमिस्ट्री सब्जेक्ट होने के बाद आप, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप फिजिक्स की आप प्रैक्टिस करिए विद थ्योरी, और फिजिक्स होने के बाद 12 बजे आप आपका लंच ब्रेक ले सकते हो, जहाँ पे आप अपना लंच करके थोड़ा बहुत इधर उधर टहल के थोड़ी न्यूज़ पढ़ लो या फिर जो भी आपकी हॉबी है उस पे आप टाइम स्पेंड करो। मैं आपको स्ट्रिक्टली वार्न करना चाहूंगा, यूट्यूब, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम इससे दूर रहो ब्रेक में। अगर आप देखेंगे तो ब्रेक में अगर आप यूट्यूब या फिर व्हाट्सएप के ऊपर हो तो आपका ब्रेक का टाइम आप लगभग बढ़ाते जाते हो। तो आपको वो चीज नहीं करनी है, आपको फोकस रहना है कि मेरा जो ब्रेक है वो 12 पीएम से 1 पीएम है और इसके बाद मैं फिर से पढ़ाई के लिए बैठने वाला हूँ। तो बहुत सारे बच्चों के साथ ये होता है कि खाना खाने के बाद उनको नींद आने लग जाती है। तो अगर आपको ये दोपहर की नींद स्किप करनी है, ऑफ कोर्स आपको ये स्किप करनी ही होगी अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि लंच ब्रेक के बाद आप कोई भी चैलेंजिंग सब्जेक्ट जैसे कि फिजिक्स या मैथ्स, मैं पर्सनली मैथ्स प्रेफर करता था मेरे लंच के बाद, क्योंकि मैथ्स में बहुत सारे क्वेश्चंस थे जो मुझे चैलेंजिंग लगते थे और मुझे मजा आता था उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो आप सिमिलर टिप यूज कर सकते हो और आप लंच ब्रेक के बाद मैथ्स के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है या फिर महाराष्ट्र बोर्ड टेक्स्ट बुक के जो भी क्वेश्चन है आप उनको अटेम्प्ट कर सकते हो। और मैथ्स होने के बाद लगभग 3 से 4 बजे ये जो होता है ये पीरियड आपका होता है लेजी पीरियड। इसमें आप बोर हो जाते हो, इसमें आप खुद को कन्विंस करने का ट्राई करते हो कि मैंने सुबह से 7 बजे से सुबह उठा, मैंने इतनी पढ़ाई की, अभी मुझे ब्रेक लेना चाहिए, ऐसा वगैरह वगैरह। तो इसको स्किप करने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि 3 से 4 बजे ये जो पीरियड है आपको ये रिवीजन के लिए देना है। आपको सोचना है कि सुबह से अभी तक मैंने बहुत सारी पढ़ाई की, लेकिन मैंने वो पढ़ाई एक्चुअली की क्या थी, कौन-कौन से टॉपिक मैंने पढ़े थे, कौन-कौन से एमसीक्यूज मैंने सॉल्व किए थे। तो उन एमसीक्यूज के आप रिवीजन आपको करनी होगी। मैं दिन में 2 बार रिवीजन करता था, एक 3 से 4 बजे जो कि मेरा यूजुअल टाइमिंग था, और एक था नाइट के 10:13 टू 11:30। तो आपको याद रखना है दोस्तों कि आपको दिन में 2 बार रिवीजन करनी है, एक 3 से 4 बजे और दूसरी रात को 10:30 से 11:30 बजे। और ये 3 से 4 आपके रिवीजन होने के बाद आप सिमिलर पैटर्न वापस फॉलो कर सकते हो रात के 10:30 बजे तक।
तो अगर आप ये कंप्लीट प्लान फॉलो करते हो, इस टाइम टेबल को स्टिक करते हो, तो I doubt आपको 150 से कम एक भी मार्क आएगा। मैं आपको गारंटी और मैं आपको चैलेंज करता हूं कि अगर आपने ये प्लान फोकस किया तो आपको 150 मार्क्स आराम से आ जाएंगे और आपको कोई भी कॉलेज आराम से मिल जाएगा। आपको कोई भी स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं होगी और आप आराम से कोई भी क्वेश्चन टैकल कर पाओगे ये प्लान को अगर आप स्टिक करते हो तो। लेकिन इसके साथ एक प्री रिक्विजिट ये है कि आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होने चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्टेप फाइव के बारे में, जो कि है टाइम मैनेजमेंट प्रैक्टिस। अभी बहुत सारे वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे जिसमें आपको बताए गए कि MHT-CET में टाइम मैनेजमेंट कैसे की जाए। जैसे आपको पता है कि तीन घंटों में डेढ़ घंटा आप मैथ्स को देते हो और डेढ़ घंटा फिजिक्स और केमिस्ट्री को देते हो। फिजिक्स को एक घंटा, केमिस्ट्री को थर्टी मिनट्स। ये तो यूजुअल टाइम मैनेजमेंट है, ये सबको पता है। लेकिन ऐसे टाइम मैनेजमेंट वर्क नहीं करता है दोस्तों। टाइम मैनेजमेंट अगर आपको करना है तो उस टाइम मैनेजमेंट की आपको प्रैक्टिस करनी होगी। प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. उस टाइम मैनेजमेंट के आपको समझना पड़ेगा कि एक क्वेश्चन को इतना टाइम लगना चाहिए, पंद्रह क्वेश्चन को इतना टाइम लगना चाहिए। ये सारी जो चीजें हैं ये आपको प्रैक्टिस के साथ आती है। तो प्रैक्टिस आप कह देंगे कि मैं तो मॉक टेस्ट दे दूंगा तो मॉक टेस्ट से मेरी प्रैक्टिस हो जाएगी। जी हाँ, ये राइट है। लेकिन मॉक टेस्ट मुझे ऐसा लगता है कि लास्ट कुछ दिनों में बच्चे क्या करते हैं, मोस्टली दस, ज्यादा से ज्यादा दस मॉक टेस्ट देंगे, उससे ज्यादा मॉक टेस्ट देते नहीं। और इससे मुझे नहीं लगता कि आपकी टाइम मैनेजमेंट अच्छी खासी हो जाएगी। तो आपको करना क्या है, टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस करनी है। टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस कैसे करनी है वो हम देखते हैं। पहली जो चीज यहाँ पे मैंने लिखी है वो है सॉल्व पब्लिकेशन। तो आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है, आपने टेक्स्ट बुक सॉल्व कर लिया है, आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे, तो आपको कोई भी एक पब्लिकेशन उठाना है, एक ही पब्लिकेशन। अभी आपके पास टाइम नहीं है मल्टीपल पब्लिकेशन सॉल्व करने के, तो आपको कोई भी एक पब्लिकेशन उठाना है और उस पब्लिकेशन को सॉल्व करना है और उस पब्लिकेशन को चैप्टर वाइज टॉपिक्स में आपको सॉल्व करना है। तो आप कैसे करेंगे, उस पब्लिकेशन में उठाओ और उसके कोई भी 15 क्वेश्चंस ले लो सीरियली, मैं कह रहा हूं सीरियली 15 क्वेश्चन कोई भी आप ले लो और उस 15 क्वेश्चंस को टाइम अलॉट कर लो। अभी 15 क्वेश्चंस को टाइम कैसे अलॉट करना है वो हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे, लेकिन आप अभी याद रखिए कि 15 क्वेश्चंस को आपको टाइम अलॉट करना है। नेक्स्ट वही मैंने कहा है कि असाइन टाइम।
नेक्स्ट है यूज सर्कल पेपर, जिसे हम सीपी कहते हैं। अभी मुझे पता नहीं आप सर्कल पेपर से कितने वाकिफ है, हम सर्कल पेपर के बारे में और डिटेल नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। सॉल्व 15 क्वेश्चंस ईच टाइम, आपको 15 क्वेश्चन एक सेट में उठाने हैं, 15 क्वेश्चन से ज्यादा नहीं, 15 क्वेश्चन से कम नहीं। क्यों? क्योंकि 15 क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपको एक ब्रीफ आइडिया दे देते हैं कि आपको अगर आपके पास ऑड नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे तो आप इवन नंबर के टाइम को कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। तो हम सर्कल पेपर के बारे में नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। तो आप देख सकते हो कि सर्कल पेपर जिसे हम सीपी कहते हैं वो कुछ इस तरह का होता है। ये जो सीपी होता है इस पे इतने सारे सर्कल्स, एम्प्टी सर्कल्स होते हैं जिसको आपको पेन से भरना पड़ता है और उसके बाद आप 15 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के बाद आपको उनको क्रॉस चेक करना पड़ता है। यहाँ पे मैंने जूम करके उस सर्कल पेपर का एक फॉन्ट आपको दिखाया है। आप देख सकते हो कि let's say आपने क्वेश्चन 1 अटेम्प्ट किया और उसका ऑप्शन ए करेक्ट है तो आपको ए पे सर्कल करना है, सिमिलरली 2 के लिए बी पे सर्कल करना है, सी के लिए डी, और जैसे जैसे आपका आंसर होगा वैसे आपको टोटल 15 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और इन 15 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद आपको उन 15 क्वेश्चंस के आंसर क्रॉस चेक करने हैं और आपको देखने हैं कि ये करेक्ट है, ये करेक्ट है या फिर ये रॉन्ग है, और आपको खुद को मार्क्स देने हैं। और let's say आपको 11 आउट ऑफ 15 आते तो आपको इससे एक्यूरेसी आपकी उस टॉपिक पर पता चल जाएगी और आपको ये टाइम अलॉट के, करके करना है, आपको एक्स्ट्रा टाइम भी नहीं देना है। इसके लिए कैसा टाइम देना है वो हम अगली स्लाइड में देखेंगे, लेकिन याद रखना है कि ये पैटर्न आपको फॉलो करना है। अगर आप ये पैटर्न फॉलो करते हो तो आपकी टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस अच्छी खासी हो जाएगी और आपको टाइम की कमी कभी भी सीईटी के पेपर में नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको टाइम का एनालिसिस समझ में आएगा और आपको पता चलेगा कि कौन से मिनट में कौन सा क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए और अगले क्वेश्चन या फिर अगले 10 क्वेश्चन के लिए कितना टाइम आप स्पेंड कर सकते हो। ये जो आपका जो सर्कल पेपर है इसकी जो पीडीएफ फाइल है मैंने वो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दी है, आप उस लिंक पे क्लिक करके सर्कल पेपर को डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया था कि आपको MHT-CET के लिए टोटल 15 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं चैप्टर वाइज टॉपिक्स के लिए, ताकि आपकी टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस हो सके। तो आपको इन 15 क्वेश्चंस के लिए टाइम कैसे अलॉट करना है, तो फिजिक्स के लिए आपको टोटल टाइम देना है वो है 18 मिनट्स। 18 मिनट 15 क्वेश्चंस के लिए देना है। केमिस्ट्री के लिए 12 मिनट्स, और मैथ्स के लिए 30 मिनट्स। आपको स्टॉप वॉच लगाना है और टोटल 15 क्वेश्चन सॉल्व करना है। और जो मैंने सर्कल पेपर प्रोवाइड किया था उसमें ऐसे डॉट डॉट सर्कल करने हैं, ऐसे 15 क्वेश्चन, और उन 15 क्वेश्चंस को एक बार क्रॉस चेक करना है कि कौन-कौन से करेक्ट थे, कौन-कौन से रॉन्ग थे, और इससे आपकी टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस हो जाएगी। यहाँ पे मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि फिजिक्स के लिए 18 मिनट, केमिस्ट्री के लिए 12 मिनट और मैथ्स के लिए 30 मिनट्स। आपको यही स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, यही टाइम आपको टाइम मैनेजमेंट के लिए आपको स्टॉप वॉच लगा के ये फॉलो करना है। अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो आपको पता चल गया होगा कि ये स्ट्रेटजी काफी यूनिक थी, अभी तक ये किसी ने डिस्कस नहीं की थी। कहीं पे भी आपको यूट्यूब पे ऐसी सर्कल पेपर या फिर टाइम मैनेजमेंट प्रैक्टिस ऐसी चीजें आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको मैं बता दूं कि Collegeguru एक ऐसी टीम है जो आपके लिए हर समय हेल्प करने के लिए तैयार है। आपको सिर्फ क्वेश्चन या डाउट पूछने हैं, हम आपके लिए सॉल्यूशंस लेकर आएंगे। आपको एक इंपॉर्टेंट चीज मैं खुद से पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि आपको मोटिवेटेड रहना है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। आपको मोटिवेशनल लेना पड़ेगा कि मुझे सीईटी में अच्छा स्कोर क्यों करना है, क्यों मुझे COEP, PICT, VJTI अच्छे अच्छे कॉलेजेस में क्यों जाना है, क्यों मुझे अच्छा पैकेज लेना है, क्यों मुझे ग्रो करना है। ये सारी चीजें आपकी खुद की पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, आपको एक सोसाइटी से आपको थोड़ा और अच्छा स्कोर करना है, एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट के ऊपर जाना है आपको, और एक अच्छी लाइफ आपको चाहिए, इसके वजह से आपको मेहनत करनी है, तो आपको ये समझना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आपके पास कुछ भी डाउट्स है, अगर आपकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, आपको फिजिक्स में प्रॉब्लम आ रहा है, केमिस्ट्री में प्रॉब्लम आ रहा है, मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहे, टाइम मैनेजमेंट फिर भी नहीं हो पा रहा है, तो हमारे WhatsApp group के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, उस पे आप जाइए, उस पे आप आपके क्वेश्चन डालें या फिर कमेंट सेक्शन दिया गया है दोस्तों। यूट्यूब का आप पूरा उपयोग करें। अगर आपकी कोई भी डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में डाल दो, हम ट्राई करेंगे कि नेक्स्ट मिनट में आपको उस डाउट का सॉल्यूशन दे सके। हमारी एक टोटल डेडिकेटेड टीम है आपके लिए। आपके पास सिर्फ डाउट्स होने चाहिए, आपके पास एक मोटिवेशन होना चाहिए एक अच्छा स्कोर करने के लिए। और दोस्तों मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आप ये स्ट्रैटेजी फॉलो करते हैं तो आप MHTCET 2021 में फोड़ देंगे और आप COEP, PICT, VJTI, PCCOE, VIT ऐसे अच्छे अच्छे कॉलेजेस में जा सकोगे और आप बाद में बोलोगे कि उस 50 टू 55 डेज की मेहनत ने मेरे 4 साल बदल दिए। आपको 4 साल रोना नहीं है आपको, सिर्फ ये 50 दिन रोना है। तीन ही सब्जेक्ट है, physics, chemistry, maths, syllabus reduced है। और क्या चाहिए दोस्तों, एक काफी अच्छा शॉट है आपके पास, आपके पास सब कुछ है। At this point of time आप ट्राई करिए कि आप ये स्ट्रैटेजी फॉलो करिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि वो भी मोटिवेट हो सके और MHT-CET में अच्छा स्कोर कर सके। और अगर आपको ऐसे कंटेंट MHT-CET counselling के रिलेटेड और भी डिटेल्स हम डालने वाले हैं, कॉलेज रिव्यूज वगैरह, कट ऑफ, सब कुछ इस चैनल पे आपको मिलने वाला है। तो अगर आपको ऐसी अपडेट चाहिए होगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और उस बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन के साथ आपको भी आइडिया आ जाए कि एक्चुअली सीईटी में चल क्या रहा है। तो इसी के साथ I thank you everyone for watching this video. All the best, फोड़ देना।